नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Atharv Verma है और आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा क्या आप सही में असलियत में घर बैठे पता कर सकते हैं कि कौन सा gemstone natural है और कौन सा gemstone Synthetic है। आप लोगों ने यूट्यूब पे कई सारी वीडियोस देखी होंगी जिनमें लोग बताते हैं कि gemstone असली है या नकली, आप घर बैठे कैसे पता कर सकते हैं। और आप लोगों ने एक चीज़ ये भी देखी होगी उन वीडियोस में कि वो एक बेसिक आइडिया बताते हैं, एक बेसिक डिफरेंस बताते हैं कांच में और पत्थर में। वो Synthetic gemstone और natural gemstone में अंतर नहीं बताते हैं। सो, क्या आप घर में सही में रियलिटी में पता कर सकते हैं क्या कि कौन सा gemstone असली है और कौन सा gemstone नकली है, यानी कौन सा gemstone जो है natural है कम्प्लीटली और कौन सा gemstone जो है Synthetic है कम्प्लीटली। सो, आज की वीडियो में हम यही जानेंगे। सो, वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। सो, दोस्तों, अभी आप लोगों को स्क्रीन पे दो नीलम दिख रहे होंगे। अब मैं आपको बता दूं कि इन दोनों नीलम में से एक नीलम जो है वो Synthetic है और एक नीलम जो है वो natural है। अब आप लोग देख सकते हैं कि दोनों का कलर जो है वो अप्रॉक्सीमेटली सेम है, कटिंग भी सेम है और दोनों की शाइनिंग भी लगभग सेम है। सो कैसे पता करें कि कौन सा नीलम जो है वो Synthetic है और कौन सा नीलम जो है natural है, यानी कौन सा नीलम जो है फ़र्ज़ी है यानी कि डुप्लीकेट है और कौन सा नीलम जो है रियल है यानी कि original है। सो दोस्तों, जैसा कि आप लोगों ने काफ़ी सारी यूट्यूब वीडियोस में देखा है, वो लोग बताते हैं कि जो असली नीलम होता है, यहाँ मैं नीलम की बात नहीं कर रहा, कोई और भी gemstone हो, यानी कि जो असली gemstone होता है उसमें आप लोगों को इंक्लूजन्स देखने को मिलते हैं। इंक्लूजन्स मतलब झिरम झाले, यानी कि आप लोगों को जो है natural नीलम यानी कि जो असली नीलम होगा उसे अगर आप फ्लैश लाइट पे रखेंगे और टेस्ट करेंगे और देखेंगे ऊपर से कि उसमें जो है इंक्लूजन्स दिख रहे हैं, यानी कि झिरम डाले, यानी कि कुछ डॉट्स कुछ लाइंस आप लोगों को दिख रही हैं, तो वो जो पत्थर है यानी कि वो जो gemstone है वो असली है यानी कि natural है। लेकिन यहाँ मैं आप लोगों को बता दूँ, ये जो दोनों gemstones आप लोगों को स्क्रीन पे दिख रहे हैं, इन दोनों में ही इंक्लूजन्स हैं। अब यहाँ पे बहुत बड़ी समस्या आ गई है कि कैसे पता करें कि कौन सा gemstone natural है और कौन सा Synthetic है, क्योंकि इंक्लूजन्स यानी कि जो झिरम जाले, यानी कि जो आप फ्लैश लाइट पे रख के टेस्ट करते हैं ना gemstones को, कि gemstone के अंदर आपको डॉट्स लाइंस जो दिखती हैं वो इन दोनों ही gemstones में हैं। लेकिन यहाँ मैं आपको एक बात क्लियर कर दूँ, एक gemstone में Synthetic इंक्लूजन्स हैं और एक gemstone में natural इंक्लूजन्स हैं। सो दोस्तों, अभी जो मैंने आपको केस बताया, यानी कि स्क्रीन पे आपको जो दो नीलम दिख रहे हैं, जिनमें से एक नीलम Synthetic है और एक नीलम natural है, इन दोनों ही नीलम में जो इंक्लूजन्स है यानी कि जो झिरम जाले हैं वो बहुत ही ज़्यादा छोटे हैं। उन्हें आप मोबाइल की फ्लैश लाइट पे रख के नहीं देख सकते और आप नॉर्मली भी उन्हें नहीं देख सकते। इवन जो दुकानदार होते हैं हमारे, अगर उनके सामने भी अगर हम ऐसा ही कोई केस रखेंगे तो उन्हें भी टेन एक्स लूप लगा के उसके इंक्लूजन्स को देखना पड़ेगा।
दूसरी बात ये कि इनमें से एक नीलम जो है, जो नेचुरल नीलम है, वो सिलोनी नीलम है, यानी कि श्रीलंका माइंस का है, और जो दूसरा नीलम है वो उसकी कॉपी है। सो दोस्तों, अभी जो मैं स्क्रीन पे आप लोगों को एग्जांपल दिखा रहा हूँ, यानी कि एक नीलम जो है सिंथेटिक है और एक नीलम जो है नेचुरल है। इस एग्जाम्पल में आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाएंगे कि कौन सा नीलम असली है और कौन सा नीलम नकली है। आपने जो भी यूट्यूब वीडियोस देखी हैं जिनमें बताते हैं घर बैठ के आप पता कर सकते हो, वो सारी ही ट्रिक्स, वो सारे ही घरेलू नुस्खे इस वाले केस में अप्लाई नहीं होंगे। इस वाले केस में अगर आप वो घरेलू नुस्खे, यानी कि वो जो यूट्यूब वीडियोस में बताते हैं कि आप घर बैठे कैसे पता कर सकते हो देख के, वो सारी ट्रिक्स ये वाले केस में अप्लाई नहीं होंगी। सो अब करें तो करें क्या? तो मेरे आप लोगों को एक एडवाइस है, और वो एडवाइस ये है कि आप कभी भी नीलम ख़रीदें, चाहे ऑनलाइन ख़रीदें या ऑफलाइन ख़रीदें, आप हमेशा अपने दुकानदार से एक जेन्युइन लैब का सर्टिफिकेट यानी कि आइडेंटिफिकेशन रिपोर्ट की मांग करें, या फिर अगर आपके पास नीलम है या फिर कोई और भी gemstone है और आपको डाउट है कि वो सिंथेटिक हो सकता है या फिर नहीं भी हो सकता है, इस टाइप का अगर आपके मन में कोई डाउट है तो आप किसी अच्छी जेन्युइन लैब में जाइए और वहाँ जाके उसकी एक टेस्टिंग रिपोर्ट निकलवाइए, यानी कि सर्टिफिकेट निकलवाइए, और उसमें चेक करिए कि क्या उसमें नेचुरल शब्द लिखा है या फिर नहीं। दोस्तों, आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं इस वीडियो में आप लोगों को कोई तरीका बताऊंगा जिस तरीके से आप घर बैठे पता कर सकते हैं कि कौन सा नीलम असली है और कौन सा नीलम नकली है, या फिर देख के पता कर सकते हैं। तो मैं माफ़ी चाहूँगा कि इस वीडियो में मैं आपको ऐसा कोई तरीका नहीं बता सकता हूँ, क्योंकि आजकल जो gemstones बन रहे हैं, यानी कि जो Synthetic gemstones बन रहे हैं, उन्हें बनाने वाले लोग इतने ज़्यादा मास्टरमाइंड हैं, इतने ज़्यादा कलाकार हैं, उन्हें मालूम है कि जो नॉर्मल पब्लिक है, यानी कि जो कस्टमर है, वो किन चीज़ों को देखता है, कौन से घरेलू नुस्खों को देखता है और किन किन तरीक़ों से टेस्ट करता है, यानी कि जैसे कि फ्लैश लाइट वाला तरीका जो मैंने आपको बताया कि स्टोन के ऊपर इंक्लूजन देखने का। तो जो लोग Synthetic gemstones बनाते हैं उन्हें सब मालूम है कि कस्टमर जो है किस किस तरीके से gemstones को चेक करते हैं, तो वो उन चीज़ों को ध्यान में रखते हैं और जब भी Synthetic gemstone बनाते हैं तो उसके अंदर सिंथेटिक इंक्लूजन्स भी डाल देते हैं। इससे होता यह है कि आप जो है आसानी से नहीं पकड़ पाते हो, आसानी से नहीं फिगर आउट कर पाते हो कि वो जो gemstone है वो सिंथेटिक है या फिर नेचुरल है। तो दोस्तों, मेरी आप लोगों को एडवाइस यही रहेगी कि आप जो है हंड्रेड परसेंट सेफ साइड में रहें और अपने जो भी नीलम ख़रीदें या फिर जो भी gemstone ख़रीदें उसके साथ एक अच्छी लैब का सर्टिफिकेट या फिर रिपोर्ट लीजिए, अपने दुकानदार से बोलिए, या फिर अगर आपको डाउट हो जो आप gemstone ख़रीद चुके हैं उसको एक अच्छी जेन्युइन लैब में जाके टेस्ट करवाइए। सो दोस्तों, यही था आज का वीडियो। उम्मीद करता हूँ ये एडवाइस आप लोगों को मेरी पसंद आई होगी। अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आई तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करिए, और अगर आप कोई भी gemstone हमसे ख़रीदना चाहते हैं तो स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे आप हमें कॉल भी कर सकते हैं या फिर Whatsapp भी कर सकते हैं। अब मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में एक नए और फ्रेश टॉपिक के साथ। तब तक के लिए tata, bye bye, take care.